चिराग पासवान को अमित शाह ठग तो नहीं लेंगे और चिराग पासवान को भारतीय जनता पार्टी इतना मजबूर तो नहीं कर देगी कि भाजपा के अनुसार चिराग पासवान को अपनी राजनीति करनी पड़ेगी। कल तक इस बात की चर्चा खूब चल रही थी कि अगर तेजस्वी यादव के सामने किसी चेहरे को खड़ा करना है तो भारतीय जनता पार्टी के पास एकमात्र विकल्प चिराग पासवान का है। लेकिन आज एक झटके में सारी राजनीति बदल चुकी है और कहा जा रहा है कि अमित शाह ने अपने नेताओं को संदेश दिया है कि हम लोकसभा के चुनाव में हर सीट पर चुनाव लड़ेंगे और हर सीट पर आप तैयारी में लग जाइए। तथा इसके बाद से चर्चा चल पड़ी है कि चिराग पासवान से चुनाव प्रचार करवाने के बाद और चिराग पासवान का फायदा उठाने के बाद क्या भारतीय जनता पार्टी चिराग पासवान को लोकसभा के चुनाव में अपने हिसाब की राजनीति के सामने उनको नचाएगी। दरअसल चर्चा तब शुरू होती है जब नवादा लोकसभा क्षेत्र को लेकर अमित शाह अपने नेताओं से कहते हैं कि यहां पर भारतीय जनता पार्टी का उम्मीदवार ही चुनाव लड़ेगा। लेकिन अगर असल तौर पर देखा जाए तो नवादा लोकसभा क्षेत्र 2019 के चुनाव में रामविलास पासवान के पास था और इसका मतलब कि इस बार चिराग पासवान कोशिश कर रहे होंगे कि नवादा लोकसभा क्षेत्र उनके पास रहे, लेकिन वहां पर आप कह लीजिए कि उनको झटका लगा और चिराग पासवान को लेकर इसके बाद चर्चा शुरू हो गई। अब कई जगहों पर तो कहा जा रहा है कि चिराग पासवान के पास ऑप्शन यही रहेगा कि वे तेजस्वी यादव के साथ चले जाएं, क्योंकि तेजस्वी यादव के साथ इज्जत मिलेगी। अब इधर भारतीय जनता पार्टी चिराग पासवान को कितनी हिस्सेदारी देगी, यही तय करेगा कि चिराग पासवान की हैसियत कितनी है। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर। चिराग पासवान एक ऐसा नाम बन चुके हैं जिसके बदौलत कहा गया कि भारतीय जनता पार्टी ने तमाम उपचुनावों में माहौल बनाया, लेकिन चिराग पासवान का क्या होगा इसके संबंध में किसी को कुछ पता नहीं है। कहा जा रहा है कि अमित शाह ने अपने नेताओं को कहा है कि हर लोकसभा सीट पर आप तैयारी कीजिए और हर लोकसभा सीट पर चुनाव हम लड़ेंगे। अब जब हर लोकसभा सीट पर तैयारी होगी तो इसका मतलब कि भारतीय जनता पार्टी कुछ बड़ा सोच रही है और शायद चिराग पासवान के लिहाज से कुछ गलत होने वाला है। अगर साफ शब्दों में कहा जाए तो चिराग पासवान इस वक्त पर भारतीय जनता पार्टी से उम्मीद कर रहे होंगे कि उनकी पार्टी को आज तक एनडीए में जितनी बड़ी भागीदारी नहीं मिली, जितना बड़ा उनको आप कह लीजिए कि हिस्सेदारी नहीं मिली, उतनी बड़ी हिस्सेदारी मिलेगी। लेकिन अमित शाह ने अभी से ही चिराग पासवान के सपनों पर आप कहिए कि पानी फेरना शुरू कर दिया है।
और मान लीजिए कि चिराग पासवान को अगर भारतीय जनता पार्टी पांच सीट पर चुनाव लड़ने के लिए दे भी देती है तो हमको नहीं लगता कि चिराग पासवान की राजनीति के लिहाज से अन्याय होगा। और चिराग पासवान भी इस बात को बखूबी जानते हैं कि अब चार सीट पांच सीट लेकर अगर वे चुनाव लड़ते भी हैं तो उनकी राजनीति के लिहाज से यह न्याय नहीं होगा, क्योंकि चिराग पासवान तो भाजपा से कुछ बड़ा उम्मीद कर रहे हैं और भाजपा जिस प्रकार की राजनीति कर रही है और अब तक चिराग पासवान को खुले तौर पर वो अपने साथ लेकर नहीं आ रही है, उससे प्रतीत होता है कि शायद चिराग पासवान को ज्यादा बड़ी जिम्मेदारी भारतीय जनता पार्टी देने वाली नहीं है। और अगर एनडीए में चिराग पासवान को चार सीट, पांच सीट, छह सीटों की हिस्सेदारी मिलती है तब चिराग पासवान बेशक नाखुश होंगे, क्योंकि उनकी राजनीति के लिहाज से उनको तो लगता है कि अब भारतीय जनता पार्टी से उनकी हिस्सेदारी बड़ी मिलनी चाहिए। बाकी सोशल मीडिया पर या तमाम लोग यह भी कह रहे हैं कि शायद चिराग पासवान को तेजस्वी के साथ ही चले जाना चाहिए, वहां पर जाते तो कम से कम दो युवा एक साथ मिल जाते तो यह भी बात एकदम तय हो जाता कि वहां पर कोई लड़ाई ही नहीं रहती। कोई लड़ाई नहीं रहने का मतलब कि भाजपा तब सामने नहीं टिकती, चिराग पासवान को भी वहां पर सीट मिलता, उनको वहां पर राष्ट्रीय राजनीति करने का मौका मिलता, एक फ्री फील्ड मिलता। बाकी चिराग पासवान क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे यह तो आगे आने वाली राजनीति बताएगी, लेकिन फिलहाल चिराग पासवान का एनडीए के अंदर क्या कुछ होगा, भारतीय जनता पार्टी कितनी बड़ी हिस्सेदारी देगी, इसको लेकर संशय बरकरार है। और चिराग की कोशिश होगी कि उतनी हिस्सेदारी ली जाए जितनी हिस्सेदारी एनडीए से आज तक उनको नहीं मिली है। बाकी आगे जो भी नई जानकारी, जो भी नया अपडेट निकलकर सामने आएगा, सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। अब लोकसभा के चुनाव में बेहद कम वक्त बचा है, इसीलिए अब यह तमाम चर्चाएं शुरू हो चुकी हैं, क्योंकि एक तरफ तो चुनाव प्रचार भी शुरू हो चुका है। बाकी तमाम जानकारी के लिए आप हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो वहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।